दोस्तों स्वागत हैं आपका हमारे इस वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिर ये कब्ज कैसे पैदा होता है साथ ही इससे बचने के लिए इसके उपाई के लिए आप घर पर क्या प्रियोग कर सकते हैं दोस्तों मनुश्य का स्वास्थे मुख्यतया पेट पर निरबर होता है यानि कि आप जो ऐसा खाते हैं आपको बदले में वैसा स्वास्थे मिलता है और अगर आप अच्छा खाते हैं तो आपके स्वास्थे को अच्छा फाइदा मिलता है लेकिन अगर आप खान पान में गर की बीमारियां पैदा कर सकता है जो लगबग सो से ज्यादा प्रकार की होती है पेट के रोगों की उत्पति का मूल कारण कबज होता है अब ये कबज कैसे पैदा होता है दोस्तों जब भी आप खाना खाते हैं और उसका मल बनता है अगर आपका मल मलाशय में आ जाने पर मल त कि सवेधना जो होती है वो दीरे पड़ जाती है यानि कि दीमी पड़ जाती है और यह हमारे शरीर में जो मल होता है वो सिथिल जमा हो जाता है यानि कि मलाशय में आपका मल दीरे दीरे जमा होने लग जाता है और ऐसा करने से हमारा मलाशय इतना शांत हो जाता है कि मल बाह पयाम नहीं करते हैं आलेश्ची करते हैं या फिर आपके दिमाग में चिंता है या फिर विद्धावस्ता के कारण ये समस्याएं हो जाती है अगर आपका मलाशय होता है गेसे होती है डकार आती है और स्वास में बदबू उत्पन होती है तो दोस्तों इस कारण आपके शरीर में कब्ज पैदा होती है अब जान लेते हैं कि अगर आपको कब्ज है तो उसके लिए आप गर पर क्या उपाय कर सकते हैं दोस्तो कब्ज से चुटकारा पाने के लिए आप क्या करें खाने के बाद एक ग्लास मठा यानि की छाज में दो चुटकी अजवाइन का प्रियोग करके सेवन करें अगर ये प्रियोग आप करते हैं तो इससे कब्ज की सिकायत आपकी दूर हो जाती है या फिर आप क्या करें रात को सोते समय एक ग्लास ताजा पानी में एक चमच शहट डाल कर पिए इससे आपका सवेरे पेट खुल कर साफ होता है और मल त्याग में भी आसानी होती है कब्ज का ये नाश करता है या फिर आप रात को सोते समय निम्बू को काट कर रख दें सवेरे इसकी सिकंजी बना कर अगर आप पीते हैं तो भी आपकी कब्ज खत्म हो जाती है तो दोस्तों ये थे तीन ऐसे उपाई जो की आपकी कब्च को खत्म कर सकते हैं साथी आप उन बातों का भी ध्यान दे जो की मैंने पहले बताई है जिसके कारण कब्ज उद्पन होती है अगर मूल कारण आप खत्म कर देंगे तो कब्ज अपने आप खत्म हो जाएगी अगर आपको इस जनकरी पसंद आई हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें दन्यवाद